प्रादे शाथियों कहते हैं कि जब देविदास पाश साल के आयू में थे तो आडे गाउं के जंगल में वो बुढिया अपने पुत्र को लेकर मक्ता नडा रही थी और कहते हैं कि वो बच्चा वायू में हवा में उड़ करके वो ग्राम पचोते में जहां जिनकी समाधी है वहां आ जाते हैं और किस तरव बुढिया माई अपने पुत्र को तलाश करती है और कहती है कहां गए कहां गए पिजन के द्वारा दो अरे कित तो हूँ बेता कुई एक बर मुकते बोले अरे कितो हूँ बेताई में बोख करें तो इसे कारे क्यमन में बोले आरे तो इसे कारे क्यमन रजन नी रोई दूख मार के के फ़ल पाया तो पिसार के अरे रई हाट जाड के मेरे मन में बहची हो अरे तो इसे कारे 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 तो इसे कार ये तो दया पवन में बेटा, रे मन भाग लिखाया धेता, रे मन भाग लिखाया धेता, रे लिया कराला देता, उच्छी पाटी को न्या दोली अरे जिक्ते दोले देता, ये तो देता, रे मन भाग लिखाया धेता, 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 रे मन भाग लिखाया अरे मेरा जाले खट्रा कड़े जा मुत्र की आग बला के सखे जा अरे मुत्र की आग बला के सखे जा राम तू मुझे खोबी ले जा मैं धेदी जननी रोश चरे ते दो भुटे जा मुत्र की आग बला के सखे जननी रोश चरे मुत्र की आग बला के सखे जा तल फिते रोई मेरी तर किसमत पड़के सोई मेरी तर किसमत पड़के सोई मेरी ना सुने का रोई मेरी तर किसमत पड़के सोई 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 कर दो कर दो कर दो